हेलो फ्रेंब्स मेरे यूट्यूब चैनल इंप्रूफ यूर नॉलेज में आप सभी का स्वागत है फ्रेंब्स फच्टेवर आ गया है सबके यहां गुछिया पूरन फोली गेवर बनने लगा है तो आज हम पूरन फोली की रेस्पी रेकर आये हैं वही अलग तरीके से इसे ना हमें प्रूर्फ करना है ना जाधा ताइम देना है और बिल्कुल टेश्टी पूरन फोली करेंगे तो चविये इस विच्पी को हम बनाना श्रू करते हैं पूरन पॉली बनाने के लिए हमने यहां पर लिया है चना का दाल जिसे हमने चे गंटा पहले भीमों के रखा थ गुड 200 ग्राम हमने ले रखा है देशी घी जाय फल इलाइची पॉडर और नमक हम थोड़ा सा यूज़ कर लेंगे तो चलिए इसे बनाना शुरू कर गए हैं अहां पर हमने एक मिकसर जार लिया है उसमें हम सबसे पहले अपना सोग किया हुआ चना डाल डाल देंगे पूरान पोली में यही में इंगिलियन्स होता है लेकि जो श्टफिंग वाली बनती है उसमें हम उबाल के डालते हैं और ये नए तरीके से हम पूरान पोली बना रहे हैं गुर कई पर काड़ के होते हैं, कुछ गुर हार्ड होता है तो उसे कड़ुकस कर लीजे, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के और एक स्मूद सा पेश्ट बना लेंगे, चलिए हम इसका पेश्ट बना लेते हैं, हमने डाल और गुर को अच्छे से पिश लिया है, आप द बेंख के और मैधे के डाल और अटा में भीड़ उसके के और एक मेल काड़ान बनाइप, और बनाउर ओन सकती हैं और पना सकती हैं, जचाहें से इसमेल की डाल का फ़ल友 साथी, यहां पर बना को पितिते हैं, और इसमीन त्राहएं, चलिए दूशा हे चाहें, मेधे घ्र ज अब हम उसमें डालेंगे नमक, ताथ में हम डालेंगे एलाइसी पौडर, अब हम इसमें छाइफल घीश लेंगे, थ्यान रहे, जाइफल का फ्लेवर काफी श्ट्रॉंग होता है, तो हमें बिल्कुल ठोड़ा सा डालना है, इसमें ज्यादा नहीं डालना है, तो हम इतना ही कि अब सभी ड्राइ इंग्रेंश को हम पहले मीक्स कर लेंगे तो हमने ड्राइ इंग्रेंश मिक्स कर लिया अब हमने यहां पे चने और गुर का गोल बनाया था उसको डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे, एक स्मूथ सा फेष्ट हमें बनाना है, अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे और धोल तयार करेंगे, जरूरत पड़ी तो हम मिक्सर जार धोधो के पानी और अड़ कर लेंगे, तो आप देख सकते हैं, हमने कितना बढ़िया अपना धो इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, जब हम गिरा रहे हैं, तो इसकी धार तूट नहीं रही है, यानि कि यह ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, फड़ फेट तयार हुआ है, अब चलिए हम गैस के तरफ चलते हैं, गैस पर हमने एक पैन गरम कर लिया है, इसमें हम दालेंगे एक च कर सकते हैं, पर हम यहाँ पे देशी घी यूज कर रहे हैं, तेल को हमने फैला दिया, तो अपनी घी अच्छे से फैल चुकी है, अब हम बेटर में से एक चम्मच लेंगे, और धीरे से भीच में हम इसे छोड देंगे, तो फेंच इसे हमें यहाँ पे फैलाने ही ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसकी होल की कंसिस्टेंसी ऐसी है, कि यह आटोमेटिक अपने ही पैन में भैल जाएगा, हाँ आपको बड़ी साइच का बनाना है, तो एक चम्मच के जगह पे देर चम्मच ले लिए, तो हमने पूरन पुली का भोल डाल दिया है, अब हम ढखकन से कभर क करना ज़रूरी था, क्योंकि हमने इसमें कच्छा दाल पीसा है, वायल नहीं किया है, और इसमें किया भी नहीं जाता है, तो आप इसे दो-तीन मिनित पका के फिर से फ्लीप कीजिए, अब हमें ठकना नहीं है, दोनों साइट से हम उलट पलट के कडारेदार से लेंगे, तो की मदद से दबाते हुए पकाएंगे, इसे बनाने में बहुत ही कम समय लगता है, यानि कि आप इतना में इस टॉफिंग वाला बनाते हैं, उससे कम पाइम में ही ये अपना पूरन पूली तयार हो जाता है, और ठाने में तो इसका जोड नहीं है, हमने ऐसे इस टेचला से प्रेज करते हुए दोनों साइट से अपनी पूरन पूली पका लिया है, कितना बढ़िया तयार हुआ है, आपको लग रहा है कि भीना एच टॉफिंग वाला ये पूरन पूली है, तो फ्रेम्स अब ये दोनों साइट से सीख चुका है, इसे हम रिसाउट कर लेंगे, तो ह इस रेस्पी को आप भी बनाएए, प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूट कीजिए, धन्यवाद